Welcome back to my channel. I hope guys कि आप सब लोग आज के अंदर अच्छे से वर्क कर रहे होंगे। गाइस एक और मस्त टॉपिक लेके आए हो, इस वीडियो को एंड तक देखना जरूर, आपको कुछ ना कुछ तो यहाँ से जरूर सीखने को मिलेगा। अगर गाइस आप नए हो इस चैनल के अंदर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, ऐसे ही वीडियोस आपको देखना हो तो। और मैं यहाँ पे iOS के अंदर Swift and Objective C and Swift के वीडियोस डालता रहता हूँ, सो आपको वो ईजिली रियली हेल्पफुल होगा क्योंकि मैं हिंदी में ही सारे वीडियोस डालता हूँ। ठीक है, अभी बात करते हैं ये अपडेट के बारे में। ये update I think guys Xcode 11 में, जब xcode 11 launch हुआ था एंड जब iOS 13 था, तब ये अपडेट हमें I think मिली थी कि आप जो भी आपकी एप्लीकेशन है जो iPhone और iPad को सपोर्ट करती है उसको आप डायरेक्टली Mac के अंदर Mac में आप कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, Mac app के अंदर। तो ये एक अच्छा फीचर था। पहले ऐसा था कि Mac के लिए पूरे अलग कंट्रोलर्स थे और वो Mac developer उसके लिए हायर करते थे सब लोग, पर अभी ऐसा कुछ है नहीं। ठीक है, इसको बोलते हैं project catalyst. Project catalyst Xcode 11 के जब हुआ था तब ये फीचर उन लोगों ने ऐड किया था। तो अभी इसके अंदर आपको ध्यान क्या रखना है वो मैं दो तीन चीज़ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। पहले तो आपको रिक्वायर्ड Mac OS चाहिए होगा 10.15 के अप वाले। ठीक है, जैसे कि अभी मेरा 10.15.1 है, 10.15 तो आपको Mac OS चाहिए होगा इसके लिए जब आप एप्लीकेशन को कन्वर्ट कर रहे हो xcode के थ्रू तब। सेकेंड चीज़, आपकी जो एप्लीकेशन है ना वो आईफोन को भी और iPad को भी सपोर्ट होनी चाहिए। अभी आप बोल रहे हो कि iPad means क्या, iPad को सपोर्ट मीन्स क्या। ठीक है, जैसे कि देखो टेबल ही है, iPad में भी वो अच्छे से चलेगा, उसकी दिक्कत नहीं है। अलर्ट को जब आप प्रेजेंट कर रहे हो तो अपने आईफोन में तो हो जाएगा डायरेक्टली, पर iPad के लिए अपने को पॉप ओवर हमें पूरा डालना पड़ता है कि पॉप ओवर के अंदर मॉडल की जो स्टाइल होती है वो डालनी पड़ती है, उस तरीके से हमें प्रेजेंट करना होता है। तो बेसिकली मैं गाइस ये बोल रहा हूँ, बहुत बहुत चीज़ें नहीं होती, दो तीन चीज़ें होती है जो iPad में आपको करनी होती है, तो वो आप कर दोगे तो आपके iPad में एप्लीकेशन तो सपोर्ट करेगी। ठीक है, अगर इतना हो जाएगा ना तो आप Mac के थ्रू Mac में डायरेक्टली आप अपने iPhone iPad application को डायरेक्टली कन्वर्ट कर सकते हो। आईफोन के थ्रू भी करना, अगर आपकी एप्लीकेशन iPad को सपोर्ट नहीं कर रही है तो भी ट्राई करके ज़रूर देखना। ठीक है, बट ये मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ये डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ था। तो मैंने क्या किया है गाइस, मैंने सिंपल से एक टेबल व्यू बनाया है। ठीक है, अभी मैं आपको बताता हूँ। टेबल व्यू में सेगमेंट है और ये टेबल जो है वो चेंज हो रहा है, एक ही टेबल व्यू है गाइस और सेगमेंट में वो चेंज हो रहा है, उसके डेटा चेंज हो रहे हैं। अभी ये वीडियो में जो मैंने किया है वो आपको अगर सीखना है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वीडियो मैंने बहुत पहले swift में बनाया था। सो एक ही टेबल व्यू से आप मल्टीपल क्लिक में सेगमेंट में आप मल्टीपल आप डेटा को एक ही जैसे कि सेल का डिज़ाइन एक ही है तो आप उसमें डेटा अपडेट कर सकते हो जब सेगमेंट की क्लिक हो रही है ऐसा। तो आपको ऐसा नहीं कि चार टेबल लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये तो इसकी बात थी। अभी मैं बात करता हूँ Project catalyst की। ये सेम चीज़ अगर मैं iPad में रन करूँगा तो मेरा हो जाए, क्योंकि यार टेबल और सेगमेंट ही है। ठीक है, अभी मुझे इसको Mac में कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करूँगा, पहले तो यहाँ पे आपको फर्स्ट आपका जो प्रोजेक्ट है वहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे टारगेट जो है मैक दिख रहा होगा आपको, तो रिक्वायर्ड मैक OS 10.15, जैसे कि मैंने आपको बोला आपको मैक OS Catalina चाहिए होगा प्रोजेक्ट कैटालिस्ट के लिए, ठीक है। इसको सिंपली सिलेक्ट कर दो और ये जो यूनिक है वो ऐप सैंडबॉक्स वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। इनेबल कर देना, उसके बाद फिर ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे आपको ये वाला आ जाएगा मैक के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे आप हेल्प भी ले सकते हो, यहाँ पे जो भी है बंडल आइडेंटिफायर नीचे ये मैक कैटालिस्ट करके .com करके पूरा आपका बंडल आइडेंटिफायर न्यू क्रिएट हो जाएगा और आप ये डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरा मैक के लिए अभी इनेबल हो गया। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे माई मैक करके डायरेक्टली ऑप्शन आ रहा है। अगर आपको सिमुलेटर में रन करना है यहाँ से रन कर देना। अभी यहाँ पे हमें माई मैक दिख रहा है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सिंपली उसको रन कर दो। अभी देखते हैं गाइस क्या होगा। सिंपली मैक को इनेबल करना है, 10.15 होना चाहिए। आईपैड को सपोर्ट करिए तो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो अपना एक सेफ साइड हो जाएगा। इतनी चीज़ करनी है, बाकी अपने देखते हैं। ये सात तीन चार चीज़ों की ध्यान रखनी है, बाकी वो इंपॉर्टेंट वही है, बाकी तो डन। ये अपना ओपन, और ये देखो आप देख सकते हो अहमदाबाद, मुंबई, बेंगलोर, पुणे। सो ये कम्प्लीटली अभी दिख रहा है, ठीक है। अभी है ना एक दो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप अगर आप ध्यान से देखोगे ये दोनों डेमो में डिफरेंस क्या है। कलर को छोड़ दो अभी पहले, बाकी सब कुछ रेडी है। अहमदाबाद, मुंबई सब कुछ सेगमेंट बरोबर है। अभी मैं क्या बोल रहा हूँ गाइस कि सारी चीज़ तो आपको कम्प्लीटली वो नहीं देगा, ठीक है। ऐसा मत समझना कि यार मेरी एप्लीकेशन है सेम लुक हूबहू मुझे वही एप्लीकेशन वही लुक उसमें मेरे को मैक में दिखना चाहिए, तो वो I think तो पॉसिबल नहीं होगा, इतना सब कुछ तो नहीं देंगे आपको, है ना। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे अपने पता है UI device current से हम पता कर सकते हैं कि आईफोन है आईपैड है, इस तरीके से पता कर सकते हैं। तो अगर ये आईफोन और आईपैड नहीं है तो आप यहाँ पे कलर सारे चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने क्या किया, देखा अभी आप देख सकते हो सिलेक्ट का जो कलर है वो यहाँ पे वाइट है पर यहाँ पे ब्लैक है। तो मैंने क्या किया, मैं इसलिए आपको यहाँ पे मैंने छोटा सा मैंने यहाँ पे बता देता हूँ आपको। मैंने चेक किया कि ये आईफोन अगर नहीं है, ठीक है, आईफोन नहीं है तो आईपैड होगा और मैक होगा, पर मैंने अभी आईपैड की कंडीशन नहीं मारी, मुझे सिर्फ डेमो क्रिएट करना था। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये कंडीशन जब आईपैड और मैक में जाएगी तब जो कलर होगा ना सिलेक्टेड सेगमेंट का कलर ब्लैक हो जाना चाहिए। तो ये कंडीशन के थ्रू उसने क्या किया पता है, इसको ब्लैक कर दिया सिलेक्टेड सेगमेंट का। तो आपको I think मुझे ऐसा लगता है कि इस तरीके से आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा सिर्फ यूआई के लिए, क्योंकि मैंने जो किया कि मैंने 2-3 डेमो जैसे कि गैलरी एप्लीकेशंस हैं कि गैलरी के ऊपर आपने जब क्लिक किया, ओपन गैलरी ओपन हुई, फिर फोटो सिलेक्ट किया, उसको चूज़ किया तो वो इमेज में आ जाना चाहिए। मैंने ऐसा किया तो वो सिंपली हो गया, मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यहाँ पे क्या होगा, मैक के अंदर खुद का फोटोज़ खिले ओपन होगा, जो मैक का फोटोज़ ऐप है ना वो वहाँ आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे आ जाएगा। मैंने देखा उसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है।
बट मैंने जब टेबल व्यू मैंने ट्राई किया इस तरीके से, तो ये बाय डिफॉल्ट मुझे ब्लैक कलर यहाँ पे दे रहा था टेबल व्यू का। तो मैंने सोचा ये क्या हो रहा है, और ये जो कलर है वो वाइट था पूरा, तो ये भी वाइट था, ये भी वाइट था। तो मुझे लगा कि मुझे I think इसमें कंडीशन लगा कि मुझे सेपरेट करना पड़ेगा। तो एक चीज़ है गाइस, पूरा कंप्लीट नहीं देगा, हाँ पर अब सब कुछ हो जाएगा यार। ये बहुत अच्छा फीचर है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि जिस तरीके से अपडेट आ रही है, जिस तरीके से iOS के अंदर swift में अपडेट आ रहे हैं, वो इस तरीके से वो लोग काफ़ी कुछ ऐड कर रहे हैं कि डेवलपर को बहुत ईजी हो सके इसलिए। तो ये था गाइस Project catalyst. मैंने यहाँ पे टाइटल दिया, यहाँ पे टाइटल भी आ रहा है देखो मैक में, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा यार। मैंने अभी अभी देखा था, बहुत टाइम पहले थोड़ा मैंने देखा था, मैंने सोचा इसका वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, थोड़ा टाइम था तो गाइस मैंने आपके लिए बना दिया। अभी आपकी एप्लीकेशन है, ठीक है, उसको कन्वर्ट करो मैक में यार, हो जाए तो लाइव कर दो उसको, <laughs> ठीक है। तो कुछ भी क्वेरी लगे, कुछ भी आपको कुछ इशू लगे इसके बारे में, तो प्लीज़ कमेंट कर देना मुझे यहाँ पे, मैं रिप्लाई ज़रूर दे दूंगा। गाइस अगर लग रहा है कुछ सीखा है तो प्लीज़ यार लाइक करके जाना, बहुत अच्छा लगता है यार, मोटिवेशन मिलती है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, ठीक है गाइस। तो फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching my video, bye bye guys.